हेलो स्टूडेंट्स मैं दिलिपवार असिस्टेंट प्रोफोसर एस्ट्री वर्किंग एट गोवर्मेंट कॉलेज नावरूर। तो लास्ट ही लेक्चर में अपने बात की थी 1830 की क्रांती के बारे में हैं। जैसा कि आप जानते हैं 1830 की जो क्रांती थी वो फ्रांस में शुरू हुई और फ्रांस में क्रांती होने के पशार उसका प्रभाव लगबग पूरे यॉर्प में देखने को मिला। उसी प्रकार से 1848 के क्रांते भी उसी पैटन पे फ्रांस में ही शुरू हुई और फ्रांस में शुरू होने के पशार इसका प्रभाव हम देखते हैं पूरे यॉरॉप में देखने को मिला लेकिन फिर 1838 के क्रांते में कुछ अंतर है तो अगर अपने इंट्रिक्शन के बारे में बात करें 1818 के क्रांते के बारे में तो इसका मटलब क्या है, कि जो क्रांते का सिलसिला 1789 में शुरू हुआ आपको पता है प्रांस के करांतिवी तो यो जो तीनों क्रांतिवी यह common चीज है, तीनों कुरांति, राजा के निरंकुश, शाषन के विरोध में जनता के त्वारा कुरांति की गई, इस त्वारा हम देखते हैं, राजा के शक्तियां बहुत कम हुई, जनता को धिरे-दिरे अधिकार मिले, तो इन त्वी कुरांति में पैटर एक सा है, फिर अ 1830 के करांती थोड़ा से आपर बात करेंगे कि 1830 के क्यों हुई तो जो अपन यह बात करेंगे वो है कि यह 1848 की क्रांती क्यों हुई है वाय मने लिक रहे काना है या नी 1840 के क्रांती के होने के पीछे कारण क्या है जैसे जो 1830 की क्रांटी वी थी उसके पशाट क्या हुआ खुछ सकारात्मक बदला हुआ है 1830 की क्रांटी के बाद हम देखते हैं कि अधिकांश देशों में यूरोप के एक liberal constitution की स्थापना कीगी liberal constitution है उदारवादी समिधान की स्थापना कीगी जो उदारवादी समिधान बनाया गया उसके अंतरगत अधिकांश फाइदा किसके द्वारा लियाएगे मिडिल क्लास के द्वारा मध्यम वर्ग के द्वारा अधिक से अधिक अधिकाब प्राप्त किये गए तो यहां पर मद्यम वर्ग को फाइदा हुआ जो निशले वर्ग के लोग थे जो आम जनता थी उनको अधिक फाइदा नहीं वा तो आम जनता में जो असम्तोश है वो शुरू से ही बनावा था कि 1830 के क्रांटी का सारा फाइदा मद्यम वर्ग ने लिया लूई फिलीप राजा बना 1830 के क्रांटी के पश्चात और जो लूवर क्लास से उसका शोशन पूरू ब्रत जारी रहा और अगला कारण क्या रहा कि हो 1841 के क्रांटी वी क्योंकि इस समय फ्रांस के राजा कि जो फॉरूर्न पॉलिष थी विदेश नीटी विदेश नीती पहली वार्ण समय इंपॉर्टंट उई 1830 के क्रांटी में विदेश निती का कोई रोल नहीं था लेकिन 1848 की क्रांटी का एक कारण यह था कि जो विदेश निती थी बहुत कमजोर थी फ्रांस के शाशक की खास कर बेल्जियम के प्रश्ण पे और जो इस्टरन प्रॉब्लम थी जो पूर्वी समस्या थी उससे समंदे जो विदेश निती थी लूई फिलिप की वो बहुत कमजोर थी और फ्रांस का स्थान है विदेश निती के मामले में दुनिया में योरप में नीचे गरता जा रहा था तो यह भी एक कारण है कि विदेश निती काफी कमजोर थी लूई फिलिप ब्राजा की जो फ समाजवाद है उसके विचारधरा भी यूरोप में बढ़ने लगी ती क्योंकि जैसा कि अपने खाय कि 1830 की क्रांति के फायदा मद्यम वर्ग ने लिया तो जो पीजेंट थे जो किसान थे जो वरकर लोग थे जो मजदूर लोग तो इंडस्ट्री में काम क्या करते हैं उनके है असन तो उसका कारण की हम देखते हैं कि समाजवाद की फ्रांस के न शुरुवाद देखने को मिलती है और जो शुरुवादी विचारक थे समाजवाद के उनमें किसका नाम आता है फ्रांस के सेंट सिमॉन बहुत इंपोर्टन नाम है यह सेंट सिमॉन अगर अपने लुए फिलिप का शाषन फ्रांस में में खत्म हो जाता है बिसले करांती में फायदा मद्यम भर्ग को मिला तो इस करांती की पशार फायदा वो आम जन्ता को भी थोड़ा मिलने लगा जैसा कि अडल्ट सफ्रेज दे दिया गया अडल्ट सफ्रेज का क्या मतलब है व्यस्क मतातिकार यानि जो व्यस्क लोग है वो चुनाव में वोट पर लावाया फ्रांस में अडल्ट सफ्रेज लागो कर दिया गया यानि जो भी व्यक्ति वेस्क है वो चुनाव में वोट डाल सकता था फिर अगला कौन सा फैदा हुआ अठा सो और तले सी करांती के पशार जो स्लेवरी है जो डास प्रथा है फ्रांस की कॉलोनी में उसका अंत हो गया दास प्रथा का फ्रांस की कई सारे कॉलोनिस थे ऊपन वीजस थे तो वहां पर दास वेस्कहां अंत कर दिया गया फिर और क्या फैदा हुआ इस करांती के पशार फ्रांस में समाज़वाद की विचारदारा और अधिक फल ने फूलने लगी समाजवाद की उसको इंडस्ट्री मिनिस्टर बना दिया गया देखो एक समाजवादी विक्ति को अधुगिक मंत्री बना दिया गया अधुगिक मामलों का मंत्री बना देगा है फ्रांस के इंडर तो इसलिए हम देखते हैं कि जो मजदूर वर्थ है उनको अधिकार मिलने शुरू होगे 1848 के क्रांती के बाद तो यह जो समाजवाद का एंगल है जो सोशलिजम का एंगल है वह 1848 के क्रांती में नया है 1830 के क्रांती में समाजवाद के कोई बात ने लेकिन 1848 के क्रांती के समय तक समाजवाद उसका प्रभाव फ्रांस में और यूरोप में बढ़ गया था फिर अप वक्हांने बात करते हैं यह प्लाब हो पोरे यूड़ में पुरीए उर्तित्रियुक की परोगो पड़ा है कि जब भी भी फ्रांस को जुखाम होता है तो पूरा यूरप छीनता है इसका मतलब यूरप में कोई भी महत्वपून गतिविदी होती है उसका सीधा पुरबाव यूरप के सभी देशों पर पढ़ता है क्योंकि फ्रांस एक अती महत्वपून देश था योरप का अब इसका भार क्या प्रभाब पड़ा जो आउस्ट्रिया का चांसलर था मैटर्निक मैटर्निक के ही गाइडेंस में 1815 के वियना ट्रेटी स्थापिट किये गए थी तो जो मैटर्निक के उसका डाउन फॉल हो गया यानि मैटर्निक का अंत हो गया मैटर्निक को अपने शासन से हाथ दोना पड़ा और फिर अपन देखते हैं इटली जर्मनी में भी इसका प्रभाब पड़ा दौना देशों में क्योंकि जब 1848 के क्रांती हुई थी तो उसमें इटली और जर्मनी में जर्मनी दोगों के न के इसे क्रांती फायदा उठा के अपने देश का एक ही करन करना चा रहे थे जर्मनी के जूह सकता है। जर्मनी का एकिकरन करना संबब हो जाए लेकिन उनके प्रयास यहां पर सफल नहीं हुए लोगों ने प्रयास के इटली जर्मनी को एकिकरन करने के प्रशार क्योंकि हम देखते हैं मेटनिक जो इटली जर्मनी के एकिकरन का सबसे बड़ा डुस्टमन दा वो खत्म हो चुका तो इनको आशा थी कि एकिकरन हो जाएगा लेकिन इनका प्रयास अधूरा रह गया तो इसके बारे में डेटेल से अपने इटलियो जर्मनी का एकिकरन जब किया था उसके बारे में अपने पढ़ा था कि 1830 की करांती का क्या प्रवाब पढ़ा इटली जर्मनी में और 1848 की करा का इटलियों जर्मनी में क्या प्रभाव पड़ा सुए टोज़ फेल्ड यूनिफिकेशन एफट ऑफ इटलियन जर्मनी यह प्रयास काम्याद नहीं हो पया हूँ जैसे जर्मनी में क्याबर नैशनल पार्लेमेंट उस एलक्टेड अठास वारत तलजिसके करांते के बाद में जर्मनी में एक राष्ट्रिय संसत की स्थापना की गई लेकिन उफ यूनाइटेज जर्मनी तो जो जर्मनी शाशक था उसने संपूर्ण एकिकरत जर्मनी का फार द्राउं का शाचन लेनेसे इंकार कर दिया लास्ट मुमेंट पिर राष्ट्र kinda के लेकिन जो राजा है वहां का उसने संपूर्ण है एक एकर जर्मनी के गद्ध लेनेसे इंकार कर दिया तो इसलिए और फिर मौका 50 के इस अंडुलोंग को उसके माध्याम से जर्मानिय के एकिकरन करना संबहु नहीं है, अब हमें मिलिटरी मैठट को फॉलो करना पड़े गा, यानि सैनिक रास्तों का इस्तमाल करना पड़ेगा, हमें अप्ती टाकट में जाथा करना पड़ेगा, हमें उस्ट्रिया को युद्ध में रहना पड़ेगा उसके पश्राथी जर्मनिय का एकिकरन संभव है और यही सोच बिस्मार्क की थी बिस्मार्क को पता लगे रहा 1848 के बाद में जो उदारवादी तरीके उनसे में कामिया भी नहीं मिल सकती तो बिस्मार्क की नहीं थी क्य करानती के करण क्योंकि इनकी युनिफिकेशन का एफट यहां पर फेल हो गया था फिर अपन बात करें कि यूरप में और क्या प्रवाब बढ़ा समाजवाद की विचारधारा और अधिक प्रगाड होगे यूरप में इस करानती के फलसुरों और इसके बार अपन बात करते हैं कि कई सारे देशन में उडारवादी संविधान के स्थापना की यह राजा भी रह यह और संविधान भी रह गा उसको लिब्रल कॉंस्टीट्वूशनल मोनार्क आ जाता है यहां पे उधार एंपर एक संविधान रख दिए गया राज पिसिट कर दिए यहां फिर अफंद देखते हैं हंगरी रास्ट्रवाट की भावना के चलते हंगरी को ऑस्ट्रिया से अलग कर दिया गया स्वाइटिता दे गई पहले हंगरी ऑस्ट्रिया के एक भाग था ऑस्ट्रिया के अंतरगत आया करते रहा लेकिन और 17144 की करांते के फाल सोर। वहां पर लोगों ने विड्रोग किया जैसे कि आप जानते हैं जो आफ्ट्रिया का चांस्ला था मैटनिक वहा थोखत्म हो जुका था तो असी चीज़ का फायरा उठाते वे हंगरी ने अपने आपको आस्ट्रिया से अलग कर लिया किसके अधा पिर इंग्लेंड में भी इसका प्रभाब पड़ा अर्थार सो अर्थालिस के क्रांती इंग्लेंड में क्या प्रभाब पड़ा इसे क्रांती ने चार्टर मुमेंट जो चार्टर आंदोलन हुआ था अगर मैं लिख पाऊंगा नहीं लिख पाऊंगा जो चार्टर अंडुलन था ब्रिटेन में जो मजदूरों के द्वारा लड़ा गया जो समाजवादी विचारधारे के लोग तो उनके द्वारा लड़ा गया तो चार्टर अंडुलन को एंक्रेज किया कि इस अठारस और तालेस की क्रांति ने कि ओर जगे पर विड्रों हो रहे थे तो इंगलेंड में जो समाजवादी लोग थे जो मजदूर वर के लोग तो उन्होंना भी अपने आपको संविटेट कर दिया और चार्टर अंडुलन को गति प्रदान के और इसी के कारण हम को दे हैं इंगलेंड में इस सुधार आधिनियम पने इसमों को और अधिक अधिकार दिए ठीक होग तो हम देखते हैं कि क्रांतियों करांतियों के शक्तियां कमजोर होती है में उन्यों 14 scenario की करांती का पर。 फिर इसके बाद aerial जर्मनी के जो लोग थी उनको पता लग गया। जो उडारवारी तरीकें, उनसे हमें एकिकरत कर सकते हैं, अपने राश्ट कि हमें सैनिक टाकर के करना पड़ेगा फिर और क्या इसका इंपोर्टेंस है कि जो मजदूरों का वर्ग है उनमें एक अवेर्नेस थाई उनमें जाग रुपत आई वह और अधिकारों को और अधिकारों को डिमांड करने लगए अधिकारों के अधिकारों के प्रति अब राजाओं का शाषन है जल्दी खत्म होने वाला था पूर्ण रूप से फिर रास्ट्रवाद भी पन पहा है अधिक प्रबल हुई तो म्हें बात करेंगा एठारास आउर्द के फाल्सवरू तो जो नेसलिस्ट अवेक्निंग थे इट गोट ट्रांसफर्ट फॉम लीडरस तो पीपल अब जो रास्ट्रवाद के भावना है वह किवल बड़े निताओं तक ही सिमित ने रहे रास्टवाट के भावना आप आम जनता तक आने लगे तो रास्टवाट भावना पूरे यॉरप में अर्तदिक प्रबल होगी अठारा सो अगला यह लेक्चर होगा उसमें अपन बात करेंगा उसके कमिया इसके बार अपन बात करेंगा इसके साथ हैं अपन यह घृँठ्म करते हैं आप लोगों वह से जूड़ने के लिए बहुत-बहुत झाल झाल